Hello friends, welcome to just for study. दोस्तों, Shimla urban cooperative bank limited ने जो है न्यू एडवर्टीजमेंट निकाली है, जिसमें उन्होंने आवेदन मांगे हैं मैनेजर एंड क्लर्क की पोस्ट के लिए। इसमें जो है एक पोस्ट मैनेजर की है और तीन पोस्ट है क्लर्क की, जिसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं सतारह मई से चार जून 2023 तक। तो इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सबसे पहले देख लेते हैं number of post. Manager grade one की बात करें तो इसमें जनरल अनरिजर्व की जो है एक पोस्ट है, और क्लर्क की बात करें तो इसमें जनरल अनरिजर्व की जो है दो पोस्टें हैं और शेड्यूल्ड कास्ट की एक पोस्ट है, टोटल तीन post. Date of online examination, online examination की बात करें जुलाई या अगस्त 2023 में जो है ऑनलाइन एग्जाम होगा। बात करें एप्लीकेशन फ़ी की, तो मैनेजर की पोस्ट के लिए एप्लीकेशन फ़ी है जनरल कैटेगरी के लिए 2000। For the post of clerk grade four, तो क्लर्क की पोस्ट के लिए जो जनरल अनरिजर्व्ड के लिए जो फीस मांगी है वो मांगी है 1500 और एससी कैटेगरी के लिए मांगी है हज़ार रुपये एप्लीकेशन फीस। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसेंशियल क्वालिफिकेशन आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं कि मैनेजर के लिए जो है क्या क्वालिफिकेशन मांगी है और essential qualification for the post of clerk grade four. Next आता है स्ट्रक्चर ऑफ एग्जामिनेशन। एग्जामिनेशन की बात की जाए तो इसमें जो है सेम पैटर्न रहेगा मैनेजर और क्लर्क की पोस्ट के लिए। तो आप देख सकते हैं स्ट्रक्चर की बात करें, इसमें जो है टोटल क्वेश्चन होंगे 75, मैक्सिमम मार्क्स होंगे 75 और 90 मिनट्स का आपको टाइम दिया जाएगा, जिसमें रीजनिंग इंक्लूडिंग कंप्यूटर एप्टीट्यूड आएगा 15 क्वेश्चन के 15 marks. Numerical quantitative aptitude data जो है 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के, इंग्लिश आएगी 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के। General awareness banking economy, banking awareness की बात करें तो ये भी जो है 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के। तो उसमें साफ लिखा है कि general awareness will also include questions about Himachal Pradesh. तो जो सेक्शन फोर है जनरल अवेयरनेस, उसमें जो है हिमाचल प्रदेश के क्वेश्चंस भी आएंगे। तो candidates up to five times of vacant post will qualify for interview. Five times candidate लिए जाएंगे इंटरव्यू के लिए।
एज क्राइटेरिया भी आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। 18 years and 18 years to 45 years of age. इसमें जो है एज रिलैक्सेशन भी आपको दिया गया है कि कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी एज रिलैक्सेशन है। How to apply, apply की बात करें तो आपको जो है ऑनलाइन अप्लाई करना है सतारह मई से चार जून तक। फुल नोटिफिकेशन के लिए जो है हमने लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में, वहाँ जो है आप लिंक पे क्लिक कीजिए और फुल नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कीजिए। वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।